जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का डिफेंस हेल्पर यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में CISF Constable fire के complete physical procedure के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, आपको इस फिजिकल को कैसे क्लियर करना है और यहाँ पर running का क्या क्राइटेरिया रहता है, running कहाँ पर होती है, इसके हाइट, वेट, चेस्ट सारी जानकारी आज की इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों जो भी नोटिफिकेशन CISF की तरफ से आता है सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। दोस्तों CISF में admit card आने से पहले ही नोटिफिकेशन जारी हो जाता है, तो आपको ये पता नहीं चल पाता कि admit card कब से रिलीज होने वाले हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे भी कोई नोटिफिकेशन आता है सबसे पहले आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों इसके physical स्टैंडर्ड के बारे में जान लेते हैं, जो कि इसके ऑफिशियली नोटिफिकेशन में दिया हुआ है। तो मैं आपको इसके ऑफिशियली नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग एक बार आप लोगों को physical स्टैंडर्ड के बारे में बता देता हूं। तो चलिए मैं इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन ओपन कर लेता हूं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ से हमने इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है। तो अब यहाँ से सबसे पहले आप लोगों का जब admit card आएगा तो वहाँ पर सबसे पहले आप लोगों का running होगा, उसके बाद आप लोगों का हाइट, वेट, चेस्ट की नाप करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर running में देखिए, आप लोगों को जो running यहाँ पर complete करना है वो पाँच किलोमीटर की running जो है वो चौबीस मिनट में complete करना है। तो अगर आप लोग running complete कर लेते हैं, फिर आप लोगों को पीएसटी यानी कि physical स्टैंडर्ड टेस्ट, जिसमें आपका हाइट, चेस्ट और वेट नपेगा। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपको running क्लियर करना है। उसके बाद यहाँ पर पीएसटी की जानकारी दे देते हैं। जो आपका यहाँ पर हाइट रहने वाला है वो 170 सेंटीमीटर रहने वाला है। उसके बाद जो चेस्ट रहने वाला है वो 80 से 85 सेंटीमीटर के बीच रहने वाला है। यानी कि दोस्तों मिनिमम आपका जो चेस्ट रहना चाहिए वो 80 सेंटीमीटर रहना चाहिए। उसके बाद एक्सपेंशन करने पर यानी कि फुलाव करने पर वो 5 सेंटीमीटर तक आना चाहिए, तब आप लोग को वहाँ पर फिट माना जाएगा। उसके बाद देखिए दोस्तों, जो हिल एरिया से बिलोंग करते हैं उनको हाइट में छूट मिलेगी और उनका हाइट जो रहेगा वो 165 सेंटीमीटर रहेगा। और उनका चेस्ट में भी छूट यहाँ पर दिया जा रहा है। चेस्ट जो रहने वाला है 78 सेंटीमीटर से 83 सेंटीमीटर के बीच उनका रहने वाला है। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर physical नॉर्मल है, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है। यहाँ पर देखिए running का जो क्राइटेरिया रखा गया है वो 24 मिनट में 5 किलोमीटर आप लोग आसानी से लगा सकते हैं। तो दोस्तों आप इसका प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर physical बहुत ज़्यादा यहाँ पर हार्ड नहीं रखा गया है जैसा कि आर्मी में होता है। यहाँ पर CISF में बिल्कुल नॉर्मल ही रखा गया है, एसएससी की तरह यहाँ पर रखा गया है। तो ये बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है दोस्तों। इसको अगर आप फिजिकली फिट हैं, कोई यहाँ पर आपको प्रॉब्लम नहीं है, तो आप इसको बड़ी ही आसानी से क्लियर कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों अब यहाँ पर मेन आता है जो आपका एग्ज़ाम रहेगा। यहाँ पर देखिए एग्ज़ाम जो रहेगा आपको वो हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम रहेगा, दो घंटे का टाइम दिया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों प्रॉब्लम आपको एग्जाम में हो सकती है, यहाँ पर कंपटीशन ज़्यादा रहता है और पिछली बार इसका मेरिट भी हाई गया। तो दोस्तों अगर आप फिजिकली फिट है तो आपको एग्जाम की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूँ Pariksha ऐप के बारे में। दोस्तों Pariksha ऐप पर CISF Constable special ऑनलाइन टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, जहां पर दोस्तों आपको कहीं भी इसके complete सिलेबस के अकॉर्डिंग सारे क्वेश्चन कवर किए गए हैं और यहां पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और आपको मॉक टेस्ट भी मिल जाएंगे। देखिए दोस्तों, इस test series special constable fire के लिए ही बनाया गया है, इसमें अदर एग्जाम से कोई मतलब नहीं है। तो दोस्तों अगर आप जैसा कि एसएससी की तैयारी करते हैं तो वहां से हो सकता है कि आपका complete सिलेबस कवर अप ना हो पाए, बट यहां पर इस ऑनलाइन टेस्ट सीरीज में आपका complete सिलेबस कवर होगा। और दोस्तों इसके एग्जाम के अकॉर्डिंग आपके सारे क्वेश्चन इस टेस्ट सीरीज से मिल जाएंगे। एज it is दोस्तों आपको क्वेश्चन यहाँ से पुटअप किए जाएंगे आपके एग्जाम में, तो आप अपने एग्जाम की बेहतर प्रिपरेशन कर सकते हैं और अपनी दोस्तों से एक सीट कंफर्म कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप ये कोर्स इनरोल करना चाहते हैं तो गूगल प्ले स्टोर या वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप Pariksha ऐप को डाउनलोड कीजिए। यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, आपको CISF constable fire special test series पर जाना है, जहाँ पर दोस्तों इस कोर्स का चार्ज जो रखा गया है वो थ्री फोर्टी नाइन रुपये है। और दोस्तों इस कोर्स की वैलिडिटी थ्री मंथ है। बट दोस्तों अगर आप Atul sir fifty code use करते हैं तो आपको यहाँ पर फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और आप ये कोर्स वन सेवेंटी फाइव रुपये में ही एनरोल कर पाएंगे। देखिए दोस्तों वन सेवेंटी फाइव रुपये में ही आपको complete सिलेबस की यहाँ पर टेस्ट सीरीज दिया जा रहा है, जिससे आपको एग्जाम की कोई टेंशन नहीं हो है। तो दोस्तों अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है वन सेवेंटी फाइव रुपये ये कोई मायने नहीं रखता है, तो आप इस कोर्स के एनरोल कर सकते हैं और आप अपने एग्जाम के टेंशन से दूर रख सकते हैं। यहाँ पर सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और आपको complete सिलेबस की टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों अब मैं आप लोगों को आगे बता देना चाहता हूं इसके ग्राउंड लेवल के बारे में। देखिए दोस्तों इसका admit card आने के बाद आपको कहां बुलाया जाएगा। कि बहुत सारे बच्चों का ये प्रश्न रहता है कि क्या अदर स्टेट में इसका physical कहाँ होगा। तो मैं आपको बता दूं कि जैसे ही आपका admit card आता है तो आपके admit card में इसका physical सेंटर दिया रहेगा और आपका सेंटर जो रहेगा दोस्तों आपके स्टेट में ही रहेगा, तो आपको अपने स्टेट में ही physical सेंटर मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ग्राउंड लेवल कैसा रहता है। जैसे कि बहुत सारे कैंडिडेट ये पूछते हैं कि इसकी running कहाँ पर होगी, रोड पर होगी कि यहाँ ग्राउंड पर होगी। तो देखिए दोस्तों अगर इसकी running जो होगी ग्राउंड पर होगी तो वहाँ से आपको थोड़ा आसान रहता है running करने में। बट दोस्तों अगर रोड पर होती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप शूज पहन के जाइए, वहाँ से कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। जैसा कि दोस्तों ये कहा नहीं जा सकता कि ग्राउंड कैसा रहेगा, वो तो जिस तरीके से physical ग्राउंड रहेगा वहाँ पर जिस तरीके से हर सेंटर का अलग-अलग रहेगा, तो वहाँ पर आपके सेंटर का जैसा रहेगा वो तो वहाँ पर जाने के बाद ही पता चलेगा। तो देखिए दोस्तों आपको physical जो निकालना है वो आपको एक ही बात का ध्यान रखना है कि आप फिजिकली फिट होने चाहिए और आप थोड़ा running की प्रैक्टिस भी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों थोड़ा-थोड़ा आप running की प्रैक्टिस करे रहेंगे तो वहाँ पर आपको running करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। नहीं तो आपको वहाँ पर 25 मिनट में जो 5 किलोमीटर के running का क्राइटेरिया दिया गया है उससे थोड़ा प्रॉब्लम हो सकती है। बट अगर आप लोग running करते रहते हैं, मॉर्निंग में आप थोड़ा running कर लेते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आपको ये बात का ध्यान रखना है। और दोस्तों अगर आपका वेट थोड़ा बहुत कम है तो आप तो उसे मेंटेन कर लीजिए। और आपको दोस्तों चेस्ट में भी बढ़ाने पर काम करना होगा, थोड़ा वहाँ पर आप पुशअप कीजिएगा तो आपका चेस्ट भी यहाँ पर इंक्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आप अपने फिजिकल फिट रहिए और अगर आप फिजिकली फिट हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत ही नॉर्मल होता है वहाँ पर, जैसे कि चेस्ट माप किस तरीके से होता है, तो चेस्ट माप जो होता है दोस्तों वहाँ पर बुलाया जाता है एक एक कैंडिडेट को, तो उनका चेस्ट पहले 80 सेंटीमीटर रहना चाहिए, उसके बाद एक्सपेंशन करने पर 5 सेंटीमीटर मिनिमम होना चाहिए। देखिए दोस्तों अगर आपका चेस्ट 80 से थोड़ा बहुत कम है यानी कि 79 भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपका एक्सपेंशन 5 सेंटीमीटर हो जाना चाहिए, तो उतना वो ले लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट ये कहते हैं कि जैसे उनका हाइट में थोड़ा बहुत कमी है, जैसे कि 170 से उनका हाइट 169 है, तो उसमें क्या प्रॉब्लम होगी का, तो मैं आपको बता दूं कि अगर एक दो सेंटीमीटर 168 तक भी है तब भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि दोस्तों एक दो सेंटीमीटर वो खुद वहाँ पर बढ़ा के मापते हैं। तो जिनका भी 168 है उनको भी कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, वो भी अब बड़ी ही आसानी से अपना फिजिकल क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आपको इन बातों का ध्यान रखना है कि आपको थोड़ा बहुत मॉर्निंग में running करनी है, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और दोस्तों running अगर आप लोगों का physical निकल जाता है तो आपको अपने एग्जाम पर भी ध्यान देना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कंपटीशन जो है वो एग्जाम में ही है, क्योंकि यहाँ पर साइंस लेवल के स्टूडेंट बैठते हैं। आपको पता होगा कि इस वैकेंसी में 12 स्टैंडर्ड विथ साइंस से मांगा है, तो वहाँ पर साइंस लेवल के स्टूडेंट बैठते हैं। तो यहाँ पर इसके क्वेश्चन का लेवल जो है थोड़ा अच्छा रहता है। तो यहाँ पर देखिए बाकी वही सब यहाँ पर सिलेबस आप लोग देख लीजिएगा। और दोस्तों आपको Pariksha App पर complete सिलेबस मिल जाएगा, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जैसा कि नोटिफिकेशन में दिया हुआ है हंड्रेड क्वेश्चन का, तो उस टेस्ट सीरीज में आपको ऐसे ही पूरे क्वेश्चन कराए जाएंगे। वहाँ पर आप लोग एक बार ट्राई करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर जो भी जानकारी थी हमने आपको बता दी है। यहाँ पर हाइट वेट चेस्ट के सारा क्राइटेरिया हमने आपको बता दी है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और सबसे पहले आपको अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।